Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम थर्टीन November का current affairs लेकर आए हैं। आज की जो जानकारी है वो अगली परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्योंकि हर परीक्षा में current affairs का क्वेश्चन आता ही है। तो चलिए देखते हैं कि थर्टीन November का यानी तीस November का कौन कौन से ऐसे करंट इवेंट थे जो कि हमारी परीक्षा के पर्पज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैसे पहला है, हाल ही में किस राज्य ने प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग की शुरुआत की है? प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग की शुरुआत करने वाला राज्य अभी कौन सा बना है? बना है कर्नाटक। तो कर्नाटक ने अभी क्या किया है? प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग की शुरुआत की है। अब बात कर लेते हैं कर्नाटक के बारे में। और भी कई फैक्ट्स हैं जो परीक्षा में पर्पज से इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि कर्नाटक का सबसे बड़ा शहर बेंगलुरु, वहाँ की राजधानी है। तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। इसके अलावा बांदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, बांदीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, मधुमलाई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? कर्नाटक में ही है। अगर हम बात करें यहाँ की प्रमुख नदियों की, तो कृष्णा, भीमा, मालप्रभा, घाटप्रभा, तुंगभद्रा, वेदवती, कावेरी, हेमवती, शिमशा, अर्कावती, ये सब वहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। ठीक, ये भी इससे क्वेश्चन पूछता है कि कृष्णा नदी किस राज्य से निकलती है। ठीक, यहाँ का प्रमुख नृत्य नृत्य भरतनाट्यम, भरतनाट्यम कहाँ का नृत्य है? कर्नाटक का ही नृत्य है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक, लोक नृत्य यक्षगान कई बार परीक्षाओं में पूछ चुका है, यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो वो है कर्नाटक का। इसके अलावा गलनाट भी कर्नाटक का ही लोक नृत्य है। सबसे ऊंचा जलप्रपात, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कहाँ पर है? कर्नाटक राज्य में भी है, जिसका नाम है जोग जलप्रपात। इसको क्या गरसोप्पा या महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। अगर हम बात करें विश्व के सबसे बड़े जलप्रपात की, तो सबसे ऊंचा जलप्रपात विश्व का कौन सा है? एंजल जलप्रपात है। ठीक ना, एंजल जलप्रपात वेनेजुएला में है। क्लियर, जिसकी ऊंचाई कितनी है? नाइन सेवेंटी नाइन मीटर, लगभग एक किलोमीटर की ऊंचाई पे बना हुआ है, ऊंचाई का बना हुआ है। ठीक ना, तो चलिए देखते हैं अगला। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ पर्यावरण और जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में समझौता किया है? पर्यावरण और जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में समझौता भारत ने किसके साथ में किया है? हाल ही में फिनलैंड के साथ में किया है। क्लियर, ऑप्शन सी सही है, फिनलैंड। फिनलैंड गणराज्य उत्तरी यूरोप के फेनोस्केनेडियन क्षेत्र में स्थित है, ना एक नार्डिक देश है। ठीक ना, फिनलैंड की राजधानी क्या है? हेलसिंकी। ये परीक्षाओं में पूछा है कई बार। फिन, फिनलैंड की राजधानी क्या है? हेलसिंकी है। ध्यान रखिए, क्योंकि जो भी चीज़ करंट में, जो भी कंट्री या जो भी करंट में जो राज्य क्या हाईलाइट होते हैं उनके बारे में डिटेल परीक्षाओं में पूछ सकता है, तो इसलिए फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। क्लियर, चलिए देखते हैं अगला। हाल ही में किस राज्य में कोवैक्सीन के तीसरे चरण का नैदानिक परीक्षण शुरू हुआ है? तो हाल ही में मध्य प्रदेश के भोपाल में इसका परीक्षण शुरू किया गया है। ठीक ना, वहाँ पे टीके लगाए जा रहे हैं। तो कोवैक्सीन के तीसरे चरण का नैदानिक परीक्षण कहाँ शुरू किया गया है? मध्य प्रदेश में शुरू किया गया है। क्लियर, ऑप्शन बी इसका सही है। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किस शहर को बॉरिंग मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है? तो किस शहर के मेडिकल कॉलेज के नाम को चेंज किया गया है, अटल बिहारी वाजपेयी नाम रखा गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन C Bengaluru. Option C Bengaluru सही आंसर है। ठीक, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में चौथे संयुक्त आर्थिक मंच विश्व शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कौन करेंगे? तो जो चौथा संयुक्त आर्थिक मंच शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? यह तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में आयोजित कर रहा है। तो इसका उद्घाटन कौन करेंगे? वहाँ के मुख्यमंत्री के पलानी स्वामी करेंगे, ठीक ना। विश्व संयुक्त आर्थिक मंच विश्व शिखर सम्मेलन के चौथे संस्करण का आयोजन ट्रेड एक्सपो के साथ में चार दिसंबर से चेन्नई में होने वाला है। यह सम्मेलन संकल्पना प्रभाव प्रेरणा, ये थीम ध्यान रखिएगा, परीक्षा में पूछ सकता है। संकल्पना प्रभाव प्रेरणा, इस थीम पर आयोजित होगा संयुक्त आर्थिक मंच का चौथा शिखर सम्मेलन चेन्नई में। क्लियर, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में उड़ीसा मानवाधिकार आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो उड़ीसा मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? विजय कृष्ण पटेल की की गई है। क्लियर, उड़ीसा हाईकोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश विजय कृष्ण पटेल को राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आयोग के अध्यक्ष जस्टिस बीपी दास के सेवानिवृत्त होने के बाद उन्हें यह जिम्मेदारी सौंपी जा रही। विजय कृष्ण पटेल वहाँ के मानवाधिकार आयोग अध्यक्ष बनाए जा रहे हैं। क्लियर, चलिए देखते हैं अगला। हाल ही में रोच मार्क क्रिश्चियन काबोर को किस देश का फिर से राष्ट्रपति चुना गया है? रोच मार्क क्रिश्चियन काबोर को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? Burkina Faso. Burkina Faso यह एक क्या है? अफ्रीकी देश है, ठीक ना। तो बुर्किना फासो पूर्व में अपर वोल्टा पश्चिम अफ्रीका का एक लैंडलॉक देश है, ठीक ना। ये एक क्या लैंडलॉक देश, चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ है। इसकी राजधानी क्या है? औगाडोगू है। औगाडोगू इसकी राजधानी है बुर्किना फासो की। क्लियर, तो वहाँ के राष्ट्रपति किसका चुना गया है? रोच मार्क क्रिश्चियन काबोर को चुना गया। ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है परीक्षा पर्पज से। चलिए अगले अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को 2020 का वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? तो 2020 का कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने किस वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? क्वारंटीन वर्ड को। क्वारंटीन वर्ड को 2020 का वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। क्लियर, चलिए बढ़ते हैं आगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पुलिस अधिनियम में विवादास्पद संशोधन को निरस्त की कर दिया है? तो किस राज्य राज्य सरकार ने पुलिस अधिनियम में विवादास्पद संशोधन निरस्त किया है? केरल ने, ठीक ना। वहाँ पे धारा 118 ए को निरस्त किया गया था, जिसमें महिलाओं एवं बच्चों के खिलाफ सोशल मीडिया पर विवादास्पद टिप्पणी पर पाँच साल सजा का प्रावधान था। तो इसको क्या किया गया, वहाँ हटा दिया गया था, तो उसको फिर से निरस्त कर दिया गया है, ठीक। धारा 118 ए किस राज्य सरकार ने? केरल राज्य सरकार ने। ऑप्शन सी सही होगा। क्लियर, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 में कौन शीर्ष पर रहा? तो शीर्ष पर कौन सा, कौन सी वो इंस्टीट्यूट रहा है? National Institute of Singapore. National Institute of Singapore क्या शीर्ष पर रहा है, ठीक। आईआईटी बॉम्बे भारत की तरफ से शीर्ष पर रहा है और पूरी विश्व रैंकिंग में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ सिंगापुर शीर्ष स्थान पर रहा है। क्लियर, ऑप्शन बी इसका सही होगा। अगर पूछता भारत की ओर से कौन सा इंस्टीट्यूट है तो आईआईटी बॉम्बे था। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत में रूस की वैक्सीन स्पुतनिक फाइव का उत्पादन किस कंपनी द्वारा किया जाएगा? तो स्पुतनिक फाइव का उत्पादन किस कंपनी द्वारा किया जाएगा? हेट्रो कंपनी द्वारा किया जाएगा, ठीक। रूस में तैयार हुई कोरोना वायरस वैक्सीन स्पुतनिक फाइव का उत्पादन भारत में होगा। इसके लिए हेट्रो ग्रुप से डील की गई है। एक बयान में Russian direct investment fund R D I F, full form याद रखिएगा, R D I F full form Russian direct investment fund ने कहा कि दोनों कंपनियां मिलकर हर साल 100 मिलियन यानी कि लगभग 10 करोड़ डोज तैयार करेंगी। भारत में यह दूसरी ऐसी वैक्सीन है जिसका इतनी ज़्यादा डोज बनाने की डील हुई है। क्लियर। तो किस कंपनी को डील किसे डील किया गया है? हेट्रो कंपनी से किया गया है स्पुतनिक फाइव के उत्पादन के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री ने ऑर्गन डोनर मेमोरियल का उद्घाटन किया है? तो ऑर्गन डोनर मेमोरियल का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य में किया गया है? राजस्थान राज्य में किया गया है। क्लियर, ऑप्शन बी सही होगा बारहवें का, राजस्थान। चलिए देखते हैं अगला। हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में साइकिल अभियान शुरू किया है? तो साइकिल अभियान की शुरुआत किस राज्य में किया गया है? गुजरात और राजस्थान, इन दोनों शहर राज्यों में किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त उपर्युक्त दोनों, ऑप्शन सी सही होगा। क्लियर, भारतीय सेना ने गुजरात और राजस्थान में साइकिल अभियान की शुरुआत की है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार सितंबर तिमाही में भारत की जीडीपी में जीडीपी में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो भारत की जीडीपी में सात दशमलव पाँच प्रतिशत की गिरावट आई है। क्लियर, ऑप्शन बी इसका सही होगा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की गिरावट। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में किसे दोबारा से रुचि सोया कंपनी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? रुचि सोया कंपनी का चेयरमैन पुनः किसे नियुक्त किया है? आचार्य बाल कृष्ण को नियुक्त किया गया है। क्लियर, चलिए बढ़ते हैं आगे। देश की सबसे लंबी पानी की सुरंग परवान सुरंग, ठीक ना, ध्यान रखिए पानी की सबसे लंबी सुरंग परवान सुरंग है, किस राज्य में बनने जा रही है? तो देश की सबसे लंबी पानी की सुरंग किस राज्य में बनने जा रही है? राजस्थान राज्य में बनने जा रही है, ठीक ना, ऑप्शन बी इसका सही होगा। चलिए आगे देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन। विश्व में अक्षय ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो अक्षय ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? अपना भारत देश है, ठीक, ऑप्शन सी सही होगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश के प्रसिद्ध अभिनेता एली जेकर का हाल ही में निधन हो गया? तो एली जेकर कौन थे? अभिनेता थे। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि एली जेकर कौन थे? तो अभिनेता थे। किस राज्य, किस देश के थे, किस राष्ट्र के थे? तो वो बांग्लादेश के अभिनेता थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है, ऑप्शन डी बांग्लादेश। चलिए देखते हैं आज का अंतिम। किस राज्य सरकार द्वारा हिम सुरक्षा अभियान शुरू किया गया है? तो हिम सुरक्षा अभियान किस राज्य के द्वारा, सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा हिम सुरक्षा अभियान शुरू किया गया है। क्लियर, इसका ऑप्शन ए सही होगा। तो ये थी आज 30 नवंबर की current affairs जो कि आप परीक्षा पर्पस इंपॉर्टेंट है। चलिए मिलते हैं कल की नई current affairs लेकर एक बार फिर आपसे। तब तक चैनल साथ बने रहिए, videos को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली videos आपको मिलती रहे। Okay, thank you.